Hello दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और मेरे इस चेस चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने जो गेम लेके आया वो एक ज़बरदस्त गेम है, man versus machine, Deep Blue computer versus Garry Kasparov. और ये गेम खेली गई थी 1997 में। इससे पहले एक इसी deep computer IBM super computer के सामने 1996 में भी सीरीज़ खेली गई थी 6 मैचों की Garry Kasparov के साथ, जिसमें Garry Kasparov का स्कोर रहा था 4 वर्सेस 2। जी हाँ, 1996 में Garry Kasparov जीत गए थे। उसके बाद 1997 में रीमैच ऑर्गेनाइज हुआ और जिसमें पहली 5 गेम में स्कोर रहा 2.5 वर्सेस 2.5। मतलब ये जो लास्ट गेम है, 6th game, ठीक है ना, वो काफ़ी क्रूशियल थी। और इस गेम में जो Deep Blue Computer है उसने हिस्ट्री क्रिएट कर दिया। जी हाँ, उसने Garry Kasparov को काफ़ी एक क्रशिंग तरीके से हरा दिया और जो गेम है वो काफ़ी देखने लायक थी। और इनफैक्ट ये इसलिए हराया क्योंकि कास्परोव ने एक ओपनिंग में ही मिस्टेक की और वो सोचते थे वो the sacrifice is can be refuted, लेकिन वो हुआ नहीं। ठीक है, तो आइए उसी गेम का डीपली एनालाइज करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। और दूसरा एक और बात दोस्तों, अगर मैं कोई भी चेस प्लेयर को नाम से बुलाता हूँ जी, मतलब Garry Kasparov या विश्वनाथन आनंद, ठीक है ना, पीछे जी नहीं बोलता, that doesn't mean कि मैं उस प्लेयर को रिस्पेक्ट नहीं करता। मुझे एक कमेंट मिली थी कि विश्वनाथन आनंद जो है वो तो हमारे वर्ल्ड चैम्पियन है, तो आप आनंद जी, मैं मोस्टली ट्राई करता हूँ आनंद जी बोलो कई बार, लेकिन विश्वनाथन आनंद भी बोल देता हूँ, तो that doesn't mean I don't respect him और I just ignore him, ठीक है ना, तो कीप इन माइंड। तो आइए शुरू करते हैं गेम। इस गेम में Deep Blue जो Computer था उसके वाइट पीसेस थे और Garry Kasparov के ब्लैक पीसेस। गेम की शुरुआत हुई E4, Garry Kasparov ने रिप्लाई दिया C6, Caro-Kann defence. और ये जो है मोर सॉलिड सिस्टम है। नॉर्मली 2 सॉलिड सिस्टम है E4 के सामने अगर आप देखा जाए तो। One is E4, E6, D4, D5, French defence काफ़ी सॉलिड माना जाता है क्योंकि किंग के अराउंड सराउंड जो पॉन स्ट्रक्चर है वो काफ़ी सॉलिड होता है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है कि ब्लैक का डार्क स्क्वायर जो बिशप, सॉरी या लाइट स्क्वायर जो बिशप है, ठीक है ना, वो बंद रहने के काफ़ी चांसेस है। इसीलिए कैरोकान, ठीक है ना, this is like a sister concern of French defence. इसमें आइडिया ये है कि कैरोकान के कोई भी वेरिएशन में ब्लैक जो है वो अपना लाइट स्क्वायर बिशप बहुत ईजीली डेवलप कर सकता है। सो अगर आप अभी इनिशियल स्टेज में हो या आपका रेटिंग कम है, ठीक है ना, तो आप कैरोकान खेल सकते हो और ओपोनेंट को काफ़ी दिक्कत होती है जीतने में। <coughs> Sorry, pawn to d4, pawn to d5, Centre में attack, knight to c3 main line. इसका पॉइंट ये है कि pawn capture e4, knight capture e4। अब यहाँ पे आप देखा जाए तो वाइट जो है उसका पॉन सेंटर में है, जबकि ब्लैक का पॉन सेंटर में नहीं है। On the other side black का पॉन स्ट्रक्चर है वो काफ़ी सॉलिड है विदाउट एनी वीकनेस, ठीक है ना। इसीलिए यहाँ पे d4 d5 के बाद नाइट c3 खेला जाता है सेंटर एडवांटेज बनाए रखने के लिए। अदरवाइज अगर यहाँ पे वाइट खेलता है पॉन कैप्चर पॉन कैप्चर, तो ये जो है स्ट्रक्चर वो एक्सचेंज स्ट्रक्चर हो गया और यहाँ पे दोनों के पॉन सेंटर में है, ठीक है ना। सिर्फ एक ही इम्बैलेंस है, वाइट के पास हाफ ओपन ई फाइल है, ब्लैक के पास हाफ ओपन सी फाइल है और उसी पे उसके रुक का जो है वो प्ले होता है। Anyways d4 d5 knight c3 d capture e4 knight capture e4 और यहाँ पे मेन लाइन है बिशप f5, लेकिन गेम में खेला गया नाइट d7 जो कि सिम्सलो सिस्टम माना जाता है, ठीक है ना, वेरी सॉलिड है। लेकिन यहाँ पे एक चिकी लिटिल ट्रैप है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे नॉर्मली कई बार कुछ वाइट प्लेयर खेलते हैं क्वीन e2। Point ये है कि यहाँ पे आपको खेलना होता है नाइट d2 f6। अगर आपने गलती से भी, जो कि एक बहुत ही नेचुरल मूव है, नाइट f6 खेल दिया तो can you pause the video and find the winning move? It is knight d6 checkmate because d6 pawn is pin. So this is very little chess trap, ठीक है। लेकिन नाइट d7 के बाद Computer ने जो खेला वो बहुत ही एग्रेसिव मूव खेली, वो है नाइट g5। Usually क्या होता है कि ओपनिंग में आप एक ही पीस दोबारा नहीं चलना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नाइट g5 make sense. क्यों? क्योंकि जब भी नाइट कैप्चर f7 या नाइट e6 जाएगा तो जो h5 e8 diagonal है वो वीक हो जाएगा और उसका नॉर्मली वाइट क्वीन या फिर वाइट बिशप d3 पे जाके उसका इस्तेमाल कर सकता है। So that's why knight g5 make sense. और नाइट g5 को यहाँ से हटाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि आप जैसे ही h6 खेलते हो, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप h6 खेलते हो तो फिर आएगा नाइट टू e6 और पॉइंट ये है queen f5 can be made by bishop d2, ठीक है ना। और क्वीन अगर b6 पे जाता है then knight capture f8 और वाइट के पास दो बिशप एडवांटेज हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे नाइट e6 के बाद ऑफकोर्स आप कैप्चर तो कर ही नहीं सकते, otherwise queen check pawn g6, queen capture g6 is a mate. So knight g f6, bishop to d3। Again यहाँ पे अगर h6 खेलते हो तो नाइट e6 same pattern, ठीक है, queen b6 then knight capture f8, f capture e6 and then bishop to g6 is a mate. So bishop d3, pawn to e6, knight 1 to f3।
और यहाँ पे जो नॉर्मल मूव है वो है बिशप टू E7 या फिर बिशप टू D6, ये नॉर्मल मूव है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे जो गेम में खेला गया वो कास्परोव की मिस्टेक थी, मतलब a kind of opening mistake, और जिसके लिए कास्परोव माने जाते हैं कि वो कभी ओपनिंग में मिस्टेक ही नहीं करते, और उल्टा उनका ओपनिंग है जो वो सबसे ज़्यादा अच्छा और स्ट्रॉन्ग माना जाता है। लेकिन यहाँ पे कास्परोव जो है वो एंटी Computer शायद खेलना चाहते थे, ठीक है ना, इसलिए खेला H6 और सोचा Computer शायद ये सेक्रीफाइस ना दे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे Computer ने खेला knight capture E6 opening sacrifice. यहाँ पे पॉइंट ये है, अगर F capture E6 then bishop to D3 king to E7, आपको अभी कुछ लॉस नहीं हुआ, लेकिन पॉइंट यही है दोस्तों कि अब जैसे किंग E7 bishop F4 आ जाएगा, फॉलोड बाय कैसल, फिर पॉन C4, वो वाइट जो है वो इजीली बहुत ही नेचुरल डेवलपमेंट करके ब्लैक के किंग पर अटैक करेगा, जबकि सिमिलरली ब्लैक का किंग है वो E7 पर पूरा फंस चुका है, क्योंकि उसका ये उसकी वजह से क्या होगा ना बिशप मूव कर पाएगा, ना ये रुक कभी कनेक्ट कर पाएगा H8 पे, और same problem with rook on A8। So ये सारी वजह से ये जो पोजीशन है वो ऑफकोर्स वाइट को काफ़ी अच्छी सूट करती है और फेवरेबल है। इनफैक्ट सिर्फ एक पॉन के बदले में पीस दिया है फिर भी, इसीलिए नाइट कैप्चर E6 के बाद गेम में खेला गया क्वीन E7, और यहाँ पे क्या करोगे, अब आपकी नाइट गई queen E2, if queen E2 then queen capture E6 और ब्लैक is just winning. यहाँ पे गेम में खेला गया कैसल, ब्यूटीफुल मूव। पॉइंट ये है अगर queen capture E6 then rook to E1 pins the queen and win the game. So यहाँ पे फोर्स है एफ कैप्चर E6 और उसके बाद बिशप टू G6, और यहाँ पे कास्परोव ने क्या किया, किंग की पोजीशन स्लाइटली इंप्रूव की। पहले जो किंग E7 पे था उसके बदले किंग जाएगा D8 पे, लेकिन फिर भी दोस्तों पोजीशन तो सही रही, किंग जो है वो यहाँ से शायद निकलना चाहता है, ठीक है ना, माइट बी पॉन B6 और B5 करके king C7 and king B7, but Deep Blue ने खेला बिशप टू F4 और अपना बिशप जो है इस लॉन्ग डायल पे रख दिया H2 B8, और ब्लैक के किंग को और ज़्यादा मुश्किल हो गई। और यहाँ पे कास्परोव जो है वो काफ़ी डेस्परेट थे, तो उन्होंने खेल दिया pawn to B5। It seems that ये कोई मिस्टेक नहीं है, ऑफकोर्स ये डायरेक्टली कोई मिस्टेक नहीं है, लेकिन आप क्या कर रहे हो, ओपन इनविटेशन दे रहे हो अपने ओपोनेंट को A4 या C4, sorry A4 या C4 खेल के, ठीक है ना, लाइंस ओपन करने के लिए। और जैसे ही लाइंस ओपन होगी दोस्तों, आप देख रहे हो कि वाइट के पीस है वो सारे कोऑर्डिनेटेड है, जबकि ब्लैक के दोनों रुक कोई काम नहीं कर रहे, दो बिशप अभी घर पे ही बैठे। तो ऑफकोर्स ये वाइट के लिए काफ़ी अच्छा होगा। <clears throat> लेकिन पॉइंट क्या है इस मूव के पीछे, B5 के पीछे पॉइंट ये है दोस्तों कि कास्परोव नाइट D5 खेलना चाहते हैं और नाइट D5 को वो चाहते हैं कि C4 करके हेरेस ना किया जाए, ठीक है ना।
लेकिन it's an open invitation. तो यहाँ से जो गेम है और ख़राब होना शुरू हो गई। Pawn to f4, opening up the line, bishop to b7, और कास्परोव जी सोच रहे हैं अगर pawn capture pawn then pawn capture और उनका जो बिशप है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। सो क्वाइट लॉजिकल। फिर भी आप यहाँ पे देख रहे हो कि बिशप f4 जो है वो इतना डेंजरस है दोस्तों कि उसकी वजह से रुक 8 कभी नहीं निकल पाएगा ऐसा लगता है, और उसी तरह किंग जो है वो नहीं जा पाएगा तो फिर रुक ऑन h8 भी नहीं निकल पाएगा। सो आपने क्या किया, एक नाइट सेक्रीफाइस दी के ब्लैक के दो या तीन बड़े जो पीस है उसको बंद कर दिया, ठीक है ना, टेम्पररी और काफ़ी लॉन्ग समय तक, not temporary, तो फिर वो अच्छा ही होगा। रुक टू e1, e6 पे अब निगाहें जमा के बैठे हैं। Knight to d5, attacking the bishop, bishop to g3 and king to c8। Still अभी भी आप देख रहे हो दोस्तों कि ऑलमोस्ट रुक ऑन 8 को निकालना और रुक ऑन h8 को निकालना इम्पॉसिबल सा हो गया है। यहाँ पे move I a capture b5, c capture b5। अब क्यों Deep Blue ने इस बिशप को ओपन करने दिया? पॉइंट है दोस्तों, इससे सी फाइल ओपन हो गई। और अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि ब्लैक है उसने किंग c8 खेला, उसी वजह से जो Deep Blue ने क्या किया, सी फाइल ओपन किया, queen to d3, attacking this b5 pawn, threatening c4, ठीक है ना। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूव है। Bishop c6 preventing this queen capture b5, bishop to f5। और अब ये लग रहा है कि e6 वाला जो पॉन है, ठीक है ना, उसको सेव करना नामुमकिन है। तो यहाँ पे कास्परोव ने सोचा कि उनके पास एक पीस ऑलरेडी है, तो कास्परोव ने डिसाइड किया कि वो बिशप और रुक और ले लेंगे, और इससे क्या होगा कि क्वीन के सामने रुक, बिशप और नाइट का कॉम्बिनेशन आ जाएगा। So e capture f5, rook capture e7, bishop capture e7। लेकिन इसके बाद गेम में जो मूव आई उसके बाद कास्परोव ने रिज़ाइन कर दिया, ठीक है ना। अभी देखा जाए दोस्तों को क्वीन के बदले में मटेरियल तो काफ़ी है ब्लैक के पास, लेकिन ब्लैक का किंग वो काफ़ी वीक है और जो रुक है वो डिस्कनेक्ट है। तो इसी वजह से यहाँ पे Deep Blue ने खेली मूव c4 और कास्परोव ने रिज़ाइन कर दिया, ठीक है ना। ये थोड़ा डिफिकल्ट है क्यों कास्परोव ने रिज़ाइन किया, आइए देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं नाइट पे अटैक कर रहा हूँ, ठीक है, और जो ब्लैक है उसका आइडिया यही था कि पॉन f4 खेला जाए। अगर पॉन f4 पहले आ जाता c4 के पहले तो यहाँ पे ब्लैक की गेम अच्छी हो जाती, क्योंकि ये बिशप जो है काफ़ी डेंजरस है, बिशप मतलब बिशप ऑन g3। लेकिन यहाँ पे अगर आप f4 up खेलते हो तो फिर आएगा c capture d5, pawn capture g3, bishop pawn capture on c6, g capture h2, king capture h2। और आप देख रहे हो दोस्तों कि यहाँ पे जो वाइट की पोजीशन है वो काफ़ी अच्छी है, स्ट्रॉन्ग है। मतलब ये नाइट को सेव d7 पे करना है, नाइट b6, और वाइट के पास का क्या रहा, रुक, क्वीन और नाइट, और ब्लैक के पास है नाइट, बिशप और दो रुक, और उसमें भी दोनों में से दोनों रुक अभी डिस्कनेक्ट है, कनेक्ट है नहीं है, मतलब वो रुक डाउन ही है, ऐसा ही मान लो। और क्वीन कैप्चर b5 आ रहा है, पॉन टू d5 आ रहा है, ठीक है ना। So basically white is winning. आइए दूसरा वेरिएशन देखते हैं। c4 के बाद b capture c4, queen capture c4, attacking c6 bishop, knight to b4, ठीक है ना, प्रोटेक्टिंग। यहाँ पे सिंपल सी मूव इन हो जाएगी, रुक टू e1। Point ये है, वाइट जो खेलना चाहता है rook capture e7 followed by queen capture b4, और यहाँ पे बिशप को प्रोटेक्ट करने के लिए दो ही रास्ते हैं, एक तो रुक टू e8 और दूसरा बिशप f8। अगर बिशप f8 तो फिर भी आएगा rook to e8 check, king to b7, rook capture f8 और any rook capture f8 followed by queen capture b4 is just winning for white. और b capture c4, queen capture c4, knight b4, rook e1। और अब अगर रुक e8 आता है तो यहाँ पे दो मूव विनिंग है, एक तो बिशप टू d6 क्योंकि बिशप e7 is pin, और दूसरा rook capture e7, rook capture e7 और क्वीन कैप्चर b4। और अब देख रहे हो दोस्तों, वाइट है वो कम्प्लीटली विनिंग है, ठीक है ना। तो कैसी लगी आपको ये गेम? मुझे आशा है आपको ये गेम काफ़ी पसंद आई होगी, ठीक है ना। और अभी आप जब वाइट से खेल रहे हो और कोई भी आप नाइट d7 के सामने जो सिम्सलो सिस्टम है उसके सामने सुपर एग्रेसिव नाइट g5 खेल सकते हो, और कोई h6 करता है तो किस तरह से आपको खेलना है वो आपको पता चल गया होगा, ठीक है ना। Don't go for variation, just आप क्या करो, नाइट का e6 पे सेक्रीफाइस आएगा या कई बार f7 पे सेक्रीफाइस आएगा, उसके बाद या तो क्वीन h5 या तो बिशप g6 से चेक होएगा, और ब्लैक का किंग है वो फॉर एवर सेंटर में रह जाएगा और उसका रुक कनेक्ट नहीं कर पाओगे। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको सिर्फ लाइन्स ओपन करनी है, ठीक है ना। वो आप कर सकते हो c2 c4 के ज़रिए, ठीक है, और फिर दोनों रुक का इस्तेमाल करो। तो इसी के साथ ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म होता है, और मुझे आशा है मेरा वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी कमेंट देना नहीं भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।